हेलो स्टूडेंट्स, मैं Kamini Raria, assistant professor, government law college Ajmer से। आज फिर मैं आपको एलएलबी फ़र्स्ट ईयर के paper paper number ten, alternative dispute resolution के बारे में बताऊंगी। अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिसोल्यूशन यानी कि वैकल्पिक विवाद निपटारा विधि के बारे में, और विकल्प क्या है और व्यवस्था क्या है जिससे कि दो कोई व्यक्ति है, दो कोई व्यक्ति हैं, दो कोई पक्षकार है, अपने विवादों को निपटाना चाहते हैं, न्यायालय में नहीं जाना चाहते, तो वो कौन कौन सी व्यवस्था है, उसी उन्हीं सारी व्यवस्थाओं को हम अल्टरनेटिव वैकल्पिक और क्या क्या चीज़ें उसमें हम देखते हैं। इस पेपर में स्टार्टिंग में हमने आर्बिट्रेशन कंसिलेशन एक्ट 1996 पूरा पढ़ चुके हैं, जिसमें कि बताया गया है कि कोई अगर व्यक्ति है जो न्यायालय में न जाकर न्यायालय के बाहर अपने विवादों को निपटाना चाहता है तो किस माध्यम से निपटा सकता है, माध्यस्थम के द्वारा या फिर सुलह के द्वारा। माध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग, प्रावधानों के अनुसार या तो मध्यस्थ के द्वारा पक्षकार अपने विवादों को निपटा सकते हैं या फिर सुलह के द्वारा समझौता करवाकर अपने विवादों को निपटा सकते हैं। इसी वैकल्पिक पद्धति में हम देख रहे हैं लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट 1987 जो हम स्टार्टिंग से देख रहे हैं, उसमें हमारा लीगल सर्विसेज का टॉपिक चल रहा है। उन लीगल सर्विसेज में और कौन सी विधिक सहायता किस प्रकार से दी जाएंगी उसके बारे में आज का हमारा टॉपिक है supreme court legal service committee, उच्चतम न्यायालय विधिक सेवा समिति। उच्चतम न्यायालय विधिक सेवा समिति एक बनाई गई है जिसमें विधिक सेवा दी जाएगी, इस कमेटी के द्वारा दी जाएगी। उच्चतम न्यायालय हमारे देश की सर्वोच्च न्यायिक संस्था है। एक तरफ ये सर्वोच्च अपीलीय संस्था है तो दूसरी तरफ ये फेडरल कोर्ट भी है, क्योंकि यह राज्य राज्य के बीच यानी कि स्टेट और स्टेट के बीच, राज्य संघ के बीच यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच आदि मौलिक वादों का निपटारा करती है। यानी ये उच्चतम न्यायालय विधिक सेवा समिति, supreme court legal services committee, supreme court अपने आप में सबसे हायर अथॉरिटी है। और ये हायर अथॉरिटी किस किस के, एक स्टेट से दूसरे स्टेट के बीच में, एक स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में अगर किसी तरह का कोई विवाद हो गया, मौलिक विवाद हो गया, तो इस कमेटी के द्वारा निपटाया जा सकता है। यह मौलिक अधिकारों की भी प्रारंभिक न्यायिक संस्था है, क्योंकि देश के नागरिक संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत अपने मौलिक अधिकारों के उल्लंघन को इसमें सीधी चुनौती देते हैं। संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत अगर किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो डायरेक्ट कोर्ट में जा सकते हैं, किसमें, सुप्रीम कोर्ट में। अनुच्छेद 32 के अंतर्गत डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जाया जा सकता है। इसी तरीके से उच्चतम न्यायालय ये नागरिकों को कई रूपों में न्याय प्रदान करता है। उसका क्षेत्राधिकार बहुत व्यापक है। गरीब, असहाय, अशिक्षित आदि अनेक लोग इससे न्याय प्राप्त करने से वंचित हो जाते हैं। इसलिए विधिक सहायता की अवधारणा को ध्यान में रखकर उच्चतम न्यायालय से सभी को यथोचित न्याय प्राप्त करवाने हेतु विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम 1987 के अंतर्गत उक्त विधिक सेवा समिति का उच्चतम न्यायालय में गठन किया गया है। तो ये जो supreme court legal services committee हम पढ़ रहे हैं, ये supreme court legal services committee यही है कि जो गरीब, असहाय, अशिक्षित लोग हैं, जो कि न्याय प्राप्त करने से वंचित हो जाते हैं, जिनके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, कोर्ट में जाने के लिए उनके पास पर्याप्त सुविधा नहीं है, निर्धन है, तो उनको, उन किस कमेटी के द्वारा उनके ऐसे लोगों को लीगल सर्विसेज दी जाए, विधिक सेवा दी जाए, सहायता की जाए और वो अपने विवादों को लेके आ सकें। तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने एक supreme court legal service committee बनाई, supreme court legal service committee के नाम से। तो ये उच्चतम न्यायालय में गठन किया गया। उच्चतम न्यायालय विधिक सेवा समिति से संबंधित प्रावधान विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम की धारा तीन में दिए गए हैं। जो विधिक सहायता सेवा समिति के अंतर्गत जो भी कोई भी प्रावधान है वो सब उसी में दिए गए हैं। इस समिति का मुख्य कार्य उच्चतम न्यायालय में लंबित मुकदमों से संबंधित पक्षकारों की विधिक सहायता उपलब्ध कराना तथा लोक अदालतों का आयोजन करना होता है। कि लोगों को पक्षकारों को विधिक सहायता उपलब्ध कराएँ, लोक अदालतों को गठन करें, लोक अदालतों का आयोजन करें। इस लोक अदालत के बारे में हम आगे की क्लास में देखेंगे। आयोजन करें। अब इससे क्या होगा कि लोगों को लंबित मुकदमों से सहायता मिलेगी, वो अपने मुकदमों को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा बनाई गई समिति के अंदर ला सकते हैं। लोक अदालतों का जब सुप्रीम कोर्ट आयोजन करेगी तो लोग अपने विवादों को लोक अदालत में लेके आएँगे। परंतु इस समिति के कार्य एवं शक्ति के संबंध में धारा तीन में कहा गया है कि इस समिति के कार्य एवं शक्तियों का निर्धारण राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा नियम बनाकर किया जाएगा। <clears throat> नियम बनाकर किसके प्रॉपर नियम होने चाहिए, एक रूल्स होने चाहिए जिनको फॉलो किया जाए। धारा तीन में ये भी कहा गया है कि समिति का गठन किस तरीके से होगा। समिति का गठन होगा उच्चतम न्यायालय का कार्यरत एवं न्यायाधीश जो समिति का सभापति होगा। जो सुप्रीम कोर्ट में अभी जो कार्यरत न्यायाधीश है वो इस जो कमेटी है, ये जो समिति बनाई गई है, इसका सभापति होगा। उक्त अध्यक्ष के अतिरिक्त ऐसी संस्था में अन्य सदस्य होंगे जितने केंद्रीय सरकार द्वारा वित्त प्रिस्क्राइब किए जाए, यानी कि जैसे जैसे केंद्रीय सरकार डिसाइड करे उस हिसाब से इसके अंदर सदस्य होंगे। इन सदस्यों की योग्यता अनुभव का निर्धारण भी केंद्र सरकार द्वारा किया जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट तय करेगी कि इनकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, इनका अनुभव कितना होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, परंतु इनका नामांकन भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा किया जाता है। नामांकन यानी कि इनका नॉमिनेशन चीफ जस्टिस के द्वारा किया जाएगा।
उच्च समिति का एक सचिव भी होगा जो इसकी नियुक्ति भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा की जाएगी, परंतु इसकी योग्यता एवं अनुभव का निर्धारण केंद्रीय सरकार द्वारा किया जाएगा। अब यहाँ पर भी सचिव भी होगा एक, और उसकी अपॉइंटमेंट इस प्रकार से की जाएगी, योग्यता अनुभव भी सेंट्रल गवर्नमेंट तय करेगी। समिति के सदस्यों एवं सचिव की पदावधि व अन्य सेवा शर्तें वे होंगी जो राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा विनिमय बनाकर तय की जाए। उक्त समिति के कार्यों को सुचारू रूप से संचालित और संपादित करने के लिए समिति भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श कर उतनी संख्या में जितनी वह आवश्यक समझे अन्य अधिकारी एवं कर्मचारियों की नियुक्ति कर सकेगी। यानी कि जैसा भी वहाँ पे ठीक लगता है कि ऐसा होना चाहिए, वो उस प्रकार से कार्य करेंगे। उक्त धारा के यानी कि इस धारा के खंड में यह भी कहा गया है कि समिति के अधिकारी एवं कर्मचारी के वेतन भत्ते व अन्य शर्तें, सेवा शर्तें जो भी हैं, उनका निर्धारण भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से केंद्रीय सरकार द्वारा किया जाएगा। और इस कमेटी में काम करने वाले जो भी अध्यक्ष हैं, सचिव हैं, सेक्रेटरी वगैरह, प्रेसिडेंट, उन सब का जो भी सेवा शर्तें होंगी वो सब कौन तय करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट तय करेगी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के परामर्श से। यानी कि उसके परामर्श के बिना या सेंट्रल गवर्नमेंट अपने आप के द्वारा ऐसा काम नहीं करेगी, परामर्श के द्वारा ही होगा। इस प्रकार विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम की धारा तीन उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट विधिक सेवा समिति के गठन की तो समुचित व्यवस्था करती है, परंतु इसके कार्य और शक्ति के निर्धारण को राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण के हाथों में सौंप देती है। यानी कि कमेटी तो ये होगी, लेकिन कार्य और शक्तियों का निर्धारण कौन बताएगा? नेशनल यानी कि राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण समिति के हाथ में रहेगा। तो ये तो होगी सुप्रीम कोर्ट की बात। आगे हम देख रहे हैं हाई कोर्ट की, high court legal service committee. जिस प्रकार से उच्च न्याय उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी का गठन किया, निर्माण किया है, जिससे कि लोगों के विवादों को निपटाया जा सके, उसी प्रकार से उच्च न्यायालय विधिक सेवा समिति का भी गठन किया गया, high court legal service committee का भी गठन किया गया है। उच्च न्यायालय किसी भी राज्य की राज्य स्तर पर सबसे ऊंची न्यायिक संस्था है। यह भी एक अपीलीय न्यायालय है और संविधान के अनुच्छेद टू टू सिक्स के अंतर्गत नागरिकों के मूल अधिकारों के लिए प्रारंभिक न्यायालय भी है। मूल अधिकारों के लिए प्रारंभिक न्यायालय यानी कि किसी व्यक्ति के फंडामेंटल राइट्स, मूल अधिकारों का हनन होता है तो सबसे पहली सीढ़ी कौन सी है? उच्च न्यायालय ही है, हाई कोर्ट ही है। इसका भी न्याय प्रदान करने का क्षेत्र अत्यंत व्यापक है, बहुत बड़ा क्षेत्र है इसका। क्योंकि कोई व्यक्ति इस न्यायालय की अधिकारिता से गरीबी, अशिक्षा, अज्ञानता या अन्य किसी कारण से न्याय प्राप्त करने से वंचित ना रहे, इसलिए विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम के अंतर्गत एक उच्च न्यायालय सेवा विधिक सेवा समिति की स्थापना की गई है। इस समिति की स्थापना का उद्देश्य नागरिकों को उच्च न्यायालय में विधिक सेवा तथा सहायता प्रदान कराना है तथा इससे संबंधित अनेक कार्यक्रमों को संचालित कर उन्हें प्रभावी बनाना है। यानी कि सेम कार्य होंगे सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के, बस यहाँ क्या है, हाई कोर्ट क्या है, पहली सीढ़ी है। ये भी निर्धनों को जो न्याय लेना प्राप्त करना चाहते हैं, विधिक सेवा चाहते हैं, उन सबको न्याय उपलब्ध कराती है, विधिक सेवा उपलब्ध कराती है, ये भी वही काम करेगी।
इससे संबंधित अन्य कार्यक्रमों को संचालित एवं प्रभावी बनाया गया है। उच्च न्यायालय में विधिक सेवा समिति का गठन विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम 1987 की धारा 8 के अनुसार किया गया है। ये जो एक्ट हम बार बार पढ़ रहे हैं, विधिक सेवा सहायता अधिकरण, विधिक सेवा प्राधिकरण नियम 1987 जो हम बार बार पढ़ रहे हैं, विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय यानी कि supreme court legal service committee बनी। इसी एक्ट के अंतर्गत हाई कोर्ट विधिक सेवा समिति बन रही है। कौन से? सेक्शन एट के अंतर्गत। ऐसी समिति का गठन राज्य सरकार, राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा किया जाएगा। समिति का गठन किससे होगा? उच्च न्यायालय का कार्यरत एवं न्यायाधीश जो समिति का सभापति होगा। अब देखिए वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का होगा, यहाँ पे हाई कोर्ट का होगा। सुप्रीम कोर्ट अगर बनाएगी तो वहाँ का न्यायाधीश वहाँ का सभापति होगा। उच्च न्यायालय हाई कोर्ट बना रही है तो यहाँ पे कार्यरत न्यायाधीश समिति का सभापति होगा। अन्य उतने सदस्य जो राज्य प्राधिकरण द्वारा विनिमय बनाकर तय किए जाए। इस तरीके से इन अन्य सदस्यों की योग्यता और अनुभव भी राज्य प्राधिकरण द्वारा विनियमित किया जाएगा, परंतु उनका नामांकन उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा किया जाएगा। वहाँ पे भी नामांकन होगा वहाँ वहाँ के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से, यहाँ का नामांकन होगा हाई कोर्ट के न्यायाधीश के द्वारा। उक्त समिति का एक सचिव होगा जिसकी नियुक्ति उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा की जाएगी, परंतु इस सचिव के पद पर उस अनुभव तथा योग्यता वाले व्यक्ति को ही नियुक्त किया जाएगा जो व्यक्ति राज्य सरकार द्वारा निर्धारित योग्यता और अनुभव रखता हो। यहाँ पे देखिए अनुभव और योग्यता की बात की गई कि उसी व्यक्ति को रखा जाएगा। उक्त समिति के सचिव एवं सदस्यों की पदावधि व अन्य सेवा शर्तें वे होंगी जो राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा नियम बनाकर तय की जाए। समिति अपने कर्तव्य को सुचारू रूप से संपादन हेतु उतनी संख्या में अधिकारी एवं कर्मचारी नियुक्त कर सकेगी जो राज्य सरकार द्वारा निर्धारित किए जाए, परंतु ऐसी नियुक्ति के लिए राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श करना जरूरी होगा। देखिए यहाँ पे हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श एडवाइस लेना जरूरी है। समिति के अधिकारियों तथा कर्मचारियों के वेतन भत्ते तथा अन्य सेवा शर्तें वे होंगी जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से राज्य सरकार द्वारा निर्धारित किए जाएँगे। जो भी सेंट्रल तय भी करेगी, जो भी गवर्नमेंट तय करेगी उसके द्वारा। उक्त समिति को गठित करने का उद्देश्य ऐसी शक्ति तथा कार्यों का निष्पादन करना है जिन्हें राज्य प्राधिकरण विनियम बनाकर सुनिश्चित कर सके, परंतु इस अधिनियम में समिति के कार्य शक्ति व कर्तव्य का स्पष्ट उल्लेख साफ नहीं बताया गया है। तो इस कार्य को तो नहीं साफ बताया गया है, लेकिन जितना हम इसको देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, ये किस लिए बनाई गई है? विधिक सेवा प्रदान करने के लिए बनाई गई है। तो आज की क्लास में हमने देखा कि supreme court legal services committee बनाई गई है सुप्रीम कोर्ट के अंडर में, high court legal service committee बनाई गई है हाई कोर्ट के अंडर में। काम दोनों के अमूमन एक जैसे विधिक सेवा ही दोनों प्रदान कर रही हैं। दोनों के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का इसके अंदर पूरी तरीके से इस कमेटी को बनाने में इनका इन्वॉल्वमेंट रहता है और वे इस कमेटी के सभापति होते हैं और आगे कार्य करते हैं। विधिक सेवा देने का ये कार्य इन कमेटियों के द्वारा, इन समितियों के द्वारा दिया जाता है।
आगे की क्लास में हम नए टॉपिक के साथ फिर पढ़ेंगे। Thank you students.